Hello everyone, you are with Tech Talk with Lalitesh. So आज का जो हमारा वीडियो है वो है कंपेयर ब्लॉक्स हम कैसे यूज करते हैं RSLogix500 software में। <clears throat> सो फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियोज को लाइक ज़रूर करें। सो, अ, हम सबसे पहले ये जानेंगे कि कंपेयर इंस्ट्रक्शंस क्या होते हैं। होप आपने लास्ट वीडियो आपने काउंटर्स की देखी होगी जिसमें काउंटर्स के बारे में मैंने बताया था। अब हम बात करेंगे कंपेयर्स की। <clears throat> तो ऊपर आप देख पा रहे हैं इंस्ट्रक्शन प्लेट में कंपेयर है जिसमें कि लिमिट कंपेयर होता है, मास्क कंपैरिजन होता है, मास्क इक्वल बोलते हैं, equal block, then not equal, less than, greater than, less than and greater than equal हमारे पास ब्लॉक होते हैं। <clears throat> तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम अंडरस्टैंड करेंगे कि कंपेयर ब्लॉक यूज क्यों करते हैं। तो मैं सबसे पहले ये बताना चाहता हूँ कि कंपेयर ब्लॉक काफ़ी ज़्यादा यूज होता है PLCPROGRAMMING में, क्योंकि होता क्या है कंपेयर ब्लॉक में, हाँ, वो आपको बताता हूँ। It is use to compare any two values, यानी कंपेयर ब्लॉक का काम क्या होता है कि दो वैल्यूज होती हैं जिनको कि ये कंपेयर करता है, and control any output according to the condition, यानी दो वैल्यूज के बीच में कंपेयर करेंगे एंड उसके अकॉर्डिंग आउटपुट मेरा कंट्रोल होगा, क्योंकि कंपेयर ब्लॉक इनपुट इंस्ट्रक्शन होता है जो कि लेफ्ट साइड में लगता है, यानी इन कंपेयर ब्लॉक से हम आउटपुट कनेक्ट करते हैं। अब बात करते हैं वैल्यू वन क्या होती है। दो वैल्यू है तो वैल्यू वन की बात करते हैं। तो value one can be any integer. Integer का मतलब होता है कि कोई भी मैं वैल्यू फीड कर सकता हूँ कंपेयर में, या फील्ड, अ, से वैल्यू आ सकती है, यानी एनी इंटीजर वैल्यू, इंटीजर यानी round off value, float value भी हो सकती है जो पॉइंट में भी आ सकती है, सोर्स वैल्यू यानी पॉइंट वैल्यू, <clears throat> फील्ड वैल्यू यानी फील्ड में कोई एनालॉग सेंसर लगा है वहाँ से कोई वैल्यू आ रही है, सोर्स वैल्यू भी कह सकते हैं, analogue value, accumulator of timer and counter. आपने देखा होगा टाइमर काउंटर में जब वो टाइमर टाइमिंग करता है या काउंटर काउंटिंग करता है तो एक्यूमुलेटर चलता है, तो वो वैल्यू भी हम वैल्यू वन बना सकते हैं कंपेयर में। देन वैल्यू सेकंड क्या होती है, it is a fixed value, set value, यानी किस वैल्यू से कंपेयर कराना है आप अपनी वैल्यू सेट करेंगे, तो यानी आप ये भी कह सकते हैं कि यूजर वैल्यू हमारी जो होती है वैल्यू सेकंड होती है। तो मान लिया वैल्यू वन है, वैल्यू टू है, दोनों वैल्यू है, यानी वैल्यू वन फील्ड से आ रहा है और वैल्यू टू आप फिक्स करते हैं, तो क्या होता है, means value one will be will compare with value two, यानी वैल्यू वन वैल्यू टू, यानी जो आप फिक्स वैल्यू कर रहे हैं उससे कंपेयर होगा, देन अकॉर्डिंगली फिर मेरा आउटपुट क्या होगा, ऑन होगा। लेकिन ये सारी चीज़ें डिपेंड करती है कंडीशंस, यानी आप कह सकते हैं टाइप्स ऑफ कंपेयर। यानी यहाँ पर मैं अगर बात करूँ तो कंपेयर्स के टाइप्स होते हैं, कौन-कौन से होते हैं मैं आपको बताऊंगा कंपेयर के टाइप्स। यानी सबसे पहले हम कंडीशन वन की तरफ रुख करेंगे कि कंडीशन वन क्या हो सकती है। तो पहली कंडीशन ये होती है कि जो वैल्यू वन है यानी कोई फील्ड वैल्यू और आप जो सेट करते हैं दोनों वैल्यू क्या होंगी, इक्वल, यानी value one and value two both are equal. यानी अगर दोनों वैल्यू इक्वल है, यानी मान लिया value one and value two दोनों इक्वल हो गई, यानी आपने जो सेट किया पाँच किया और फील्ड की वैल्यू आके भी फाइव हो गई, यानी दोनों बराबर हैं, देन मेरा क्या होगा, आउटपुट ऑन हो जाएगा। यानी इस कंपेयर से जो आउटपुट मेरा कनेक्ट होगा वो क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। यानी इस तरह के ब्लॉक को कहा जाता है इक्वल कंपेयर ब्लॉक। यानी ये जो ब्लॉक कहा जाता है क्या कहा जाता है, इक्वल कंपेयर ब्लॉक। यानी अगर आपको दो वैल्यूज कंपेयर करा के अगर दोनों वैल्यू इक्वल हैं तो मेरे को आउटपुट अगर ऑन कराना है तो हम इक्वल ब्लॉक यूज करेंगे। नाउ हम चलते हैं सेकंड कंडीशन पे। तो सेकंड कंडीशन क्या होती है, अभी तक आपने देखा इक्वल कंडीशन वन में कि दोनों वैल्यू अगर इक्वल हैं तभी मेरा आउटपुट ऑन होगा। सेकंड कंडीशन क्या होती है, यानी इक्वल में क्या होगा, V one equal V two, right. Second condition पे अगर मैं यहाँ से आगे जाऊँ तो आप देखेंगे कि अगर if value one is greater than, अगर मेरी वैल्यू वन ज़्यादा है वैल्यू टू से, यानी जो आपने सेट किया है उससे अगर ज़्यादा हो जाती है फील्ड वैल्यू, देन हमारा आउटपुट ऑन होगा, <clears throat> अदरवाइज ऑफ रहेगा। यानी यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह के ब्लॉक को कहा जाता है greater than block. Greater than में मतलब क्या होगा कि अगर हमारी वैल्यू वन ज़्यादा है यानी greater than V two, then मेरा आउटपुट क्या होगा, ऑन होगा। This is known as greater than, यानी कंडीशन सेकेंड। <clears throat> एक एक करके मैं आपको कनेक्ट करके भी दिखाऊंगा कि कैसे यूज करते हैं। देन कंडीशन थर्ड क्या कहती है, कंडीशन थर्ड कहती है कि value one is less than from value two, यानी वैल्यू वन हमारी क्या हो जाती है, जो फील्ड वैल्यू है वो कम है जो आपने सेट किया उस वैल्यू से, यानी V one less than from V two, then हमारा आउटपुट ऑन हो जाएगा, यानी हाई। यानी वैल्यू वन अगर कम है आपके सेट वैल्यू से तब आउटपुट ऑन होगा, अगर ज़्यादा हो गया वी वन तो नहीं होगा। तो यानी इसको बोलते हैं हम बेसिकली लेस देन, ब्लॉक। तो लेस देन ब्लॉक में क्या होता है कि हमारा वी वन वैल्यू अगर कम है वी टू वैल्यू से, यानी आपकी वैल्यू ज़्यादा है, तो इसको बोलते हैं लेस देन ब्लॉक। तो ये मेरी तीसरी कंडीशन है। कंडीशन नंबर फोर पर चलते हैं। <clears throat> कंडीशन नंबर फोर क्या कहती है कि value one and value two both are not equal, यानी ये जो कंडीशन फोर है ये इक्वल का जस्ट अपोजिट है। यानी इक्वल में आप देख पा रहे हैं क्या होता है कि दोनों वैल्यू जब बराबर होती है तभी आउटपुट आता है।
ठीक है, अगर दोनों वैल्यू बराबर नहीं है तो आउटपुट नहीं आता है। लेकिन कंडीशन फोर क्या कहती है, वो ये कहती है कि दोनों वैल्यू अगर बराबर नहीं है, आर नॉट इक्वल, तब मेरा आउटपुट आएगा। यानी इक्वल का जस्ट अपोजिट है, इक्वल में दोनों वैल्यू बराबर हैं तब आउटपुट आता है, और नॉट इक्वल में जब दोनों वैल्यू बराबर नहीं है तब आउटपुट आता है। यानी कह सकते हैं कि not equal block which is just opposite of equal block, जो हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं। यानी इस तरीके से अगर कहा जाए तो नॉट इक्वल, बेसिकली ये ब्लॉक होता है, और नॉट इक्वल का मतलब आ, ये रहता है जैसा कि V one not V two, यानी दोनों बराबर नहीं है तो मेरा आउटपुट यहाँ पर जनरेट होगा। तो ऐसी कंडीशन भी काफ़ी रहती है जो हम लोग यूज करते हैं प्रोग्रामिंग में, यानी not equal block which is just opposite of equal block, see in condition one, जो कंडीशन वन है इसका जस्ट अपोजिट है। नेक्स्ट हम चलते हैं कंडीशन नंबर फाइव पर। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि जो लो लिमिट, ये जो ब्लॉक है इसको लिमिट ब्लॉक बोलते हैं कि अगर आप किसी भी लिमिट में, अगर आप एक लिमिट है, आप एक रेंज सेट कर दिए तो उसी रेंज में अगर आपको आउटपुट ऑन कराना है तो उसके लिए लिमिट ब्लॉक यूज करते हैं। यानी लिमिट ब्लॉक में लो लिमिट सेट करते हैं एंड हाई लिमिट, राइट। तो low limit and high limit, यानी आप ये कह सकते हैं कि जो वैल्यू सेकंड है, जो यूजर वैल्यू होती है, उसको मैंने बना दिया लो लिमिट, और वैल्यू सेकंड यानी जो वही है यूजर वैल्यू, यानी ये मेरी क्या हो गई, हाई लिमिट हो गई, यानी दोनों हमारी सेट हैं। देन आउटपुट हमारा हाई होगा if the field value is in limit. अगर इन दोनों के बीच में, इन दोनों की लिमिट में, लो और हाई लिमिट के बीच में मेरी फील्ड वैल्यू है, सोर्स वैल्यू है, तभी मेरा आउटपुट ऑन होगा, अदरवाइज नहीं होगा। यानी इस ब्लॉक को बोलते हैं लिमिट कंपेयर ब्लॉक। तो लिमिट कंपेयर ब्लॉक में क्या होता है, लो लिमिट होती है, देन हाई लिमिट होती है, जो हम सेट करके चलते हैं यहाँ से। तो नेक्स्ट हमारा आता है कंडीशन नंबर सिक्स। तो कंडीशन नंबर सिक्स क्या कहती है वो ध्यान से देखिए। कंडीशन नंबर सिक्स जो ऑलरेडी आपने पढ़ा है उसी का कॉम्बिनेशन है, यानी combination of greater than and equal block, यानी इक्वल ब्लॉक और ग्रेटर देन दोनों को मिला देंगे, कॉम्बाइन कर देंगे तो जो ब्लॉक बनेगा वो बनेगा बेसिकली उस ब्लॉक को हम बोलते हैं ग्रेटर देन इक्वल ब्लॉक बोलते हैं। तो ग्रेटर देन इक्वल क्या होता है, मींस जब वैल्यू वन ज़्यादा हो जाती है वैल्यू टू से या बराबर, यानी वैल्यू वन अगर हमारी, जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, वैल्यू वन हमारी क्या है, ज़्यादा हो जाती है, इवन वैल्यू टू के बराबर भी है, तो मेरा आउटपुट ऑन हो जाता है। यानी ग्रेटर देन ब्लॉक में ऊपर क्या था, ग्रेटर देन ब्लॉक में अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, ये वाला ब्लॉक है ग्रेटर देन, तो जब वैल्यू वन ज़्यादा हो जाती है वैल्यू टू से तभी आउटपुट ऑन होता है। लेकिन यहाँ कहता है कंडीशन सिक्स में कि वैल्यू वन बराबर भी हो जाए वैल्यू टू के या वैल्यू वन ज़्यादा हो जाए तो भी मेरा आउटपुट क्या हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। और इस ब्लॉक को हम बोलेंगे बेसिकली क्या बोलेंगे, ग्रेटर देन इक्वल ब्लॉक, यानी V one is greater than equal V two. ये काफ़ी ज़्यादा ये भी यूज होता है जो हम लोग प्रोग्रामिंग में यूज करते हैं। एंड कंडीशन नंबर सेवन पे चलते हैं हम लोग, और वो कंडीशन नंबर सेवन क्या है कि कॉम्बिनेशन ऑफ लेस देन, यानी कम या इक्वल ब्लॉक, यानी दोनों का कॉम्बिनेशन है। मीन्स वैल्यू वन एंड अगर वैल्यू वन कम है वैल्यू टू से, यानी जो आप फिक्स कर रहे हो उससे कम है या बराबर हो जाता है, देन मेरा आउटपुट ऑन होगा। यानी इस ब्लॉक को हम बोलेंगे less than equal compare block, यानी इसका मतलब ये हो गया लेस देन यानी ये सिंबल एंड we to, तभी मेरा क्या होगा यहाँ से आउटपुट ऑन हो जाएगा। इस तरीके से हम यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हम डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस के अकॉर्डिंग हम कंपेयर इंस्ट्रक्शन यूज करते हैं। बहुत ज़्यादा यूज होता है कंपेयर इंस्ट्रक्शन PLC प्रोग्रामिंग में। तो अब चलते हैं SOFTWARE में हम लोग कैसे यूज करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इंस्ट्रक्शन प्लेट है, कंपेयर में लिमिट ब्लॉक है, मास्क कंपैरिजन इक्वल है, ये भी एक होता है जो हम यूज करते हैं, बताऊंगा। इक्वल ब्लॉक, नॉट इक्वल है, इक्वल का opposite not equal, less than greater than, then less than और इक्वल का कॉम्बिनेशन आप देखेंगे लेस देन इक्वल है, देन ग्रेटर देन और इक्वल है, हमारा ये ब्लॉक्स हैं। सो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक एक करके इंस्ट्रक्शंस के बारे में बताऊंगा कैसे यूज करना है, तब तक आप इसको लर्न कर सकते हैं। सो, वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो लाइक ज़रूर करिएगा एंड शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। So thanks for watching my videos, thank you.